हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि किस तरीके से हमारे जो राष्ट्र प्रेमी जितने भी देशवासी थे उन्होंने अपने आप को स्वतंत्र कर दिया था 26 जनवरी 1930 में, और अपना स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी 1930 में इसे बहुत अच्छी तरीके से आयोजित कर कर और इसे जश्न के साथ मनाया था। अगर आपने इस ये जानकारी आपको प्राप्त करनी है तो आप इससे पिछली वीडियो आप देख सकते हैं। अगर आपने नहीं देखी तो आप चैनल में जाकर पिछली वीडियो देख सकते हैं। आज मैं आपको लेकर आया हूं एक नई वीडियो और उसमें आपको थोड़ी सी इस जानकारी को और बढ़ाएंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि अंग्रेजों द्वारा हमें जो स्वतंत्रता दी गई थी वो 15 august 1947 में दी गई थी। डिसाइड कर दिया गया था कि हमारा अब देश स्वतंत्र है। उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम आई थी, वो भी मैं अभी आगे भी बताऊंगा और पीछे की वीडियो में मैं कुछ उसमें हिंट बता चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप देख सकते हैं। चलिए टाइम को खराब ना करते हुए आगे का आगे इस टॉपिक पे बात करते हैं। आज मैं आपको जो इसमें बात करने वाला हूं कि जब हमारा देश आज़ाद कर दिया गया था 15 august 1947 को, तो वो जश्न किस तरीके से मनाया गया था, किस तरीके से उसमें हमारे मंत्रिमंडल डिसाइड किया था, ये सारी बातें आज हम करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। देखिए दोस्तों, जब 15 मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो को, 15 august में हमें डे डिसाइड हुआ था कि 15 august को हम 1947 में हमें स्वतंत्र कर दिया जाएगा। मगर जो हमारे ज्योतिषी थे उन्होंने बता दिया था कांग्रेसी नेताओं को कि 15 august 1947 में आज़ादी लेना बिल्कुल भी शुभ नहीं है, ये एक अशुभ दिन है और हमारे लिए दिक्कत होगी। तो इसलिए रात्रि 11 बजे, मतलब कि 14 august की रात को 11 बजे इस जश्न की शुरुआत कर दी गई थी, जिससे कि हुआ ये कि 14 august में हमें आज़ादी मिल गई थी और उस जश्न को शुरुआत किया गया था। इस जश्न की शुरुआत में किस तरीके से किया गया था कि जश्न जो था दिल्ली के एक बहुत बड़े विधान, जो विधान परिषद थी किसकी, अंग्रेजों की, और एक बहुत बड़ा सभागार था, इतना गुम्बदीय तरीके से इतना बड़ा सभागार था, उसमें अच्छे प्रकाश की व्यवस्था थी, बहुत अच्छे तरीके से रोशनी आ सकती थी और यहाँ पर हर, हर कोने पर तिरंगे लगाए गए थे, छोटे छोटे तिरंगे, और कुछ तिरंगों को फ्रेम करके लगाया गया था। जहां पर वायसराय, इंग्लैंड के वायसराय की तस्वीर होती थी, वहां पर हमारा भारत का तिरंगा फ्रेम करके भी लगाया गया था। ठीक है, इसके बाद क्या हुआ था, रात को 11 बजे इस जश्न की शुरुआत कर दी गई थी। जश्न की शुरुआत में सबसे पहले वंदे मातरम गाना गाया गया था। उसके बाद वंदे मातरम गाना गाने के बाद 2 मिनट का मौन रखा गया था उन लोगों के लिए जिन्होंने इस देश की आज़ादी के लिए अपने जान, अपनी जान गंवाई थी, चाहे वो देश के अंदर गंवाई थी या देश के बाहर गंवाई थी। ठीक है, फिर इसके बाद महिलाओं द्वारा जो हमारा देश, जो तिरंगा था उसको लाया गया, प्रदर्शित किया गया, ठीक है। और देन इसके बाद भाषण का प्रोग्राम चालू हुआ। इसमें सबसे पहले जो भाषण जो दिए गए थे वो मुस्लिम एक मुस्लिम नेताओं, मुस्लिम लोगों को प्रदर्शित करने के लिए ये चौधरी कनिवा कन, सॉरी चौधरी के नाम चौधरी से कराए गए थे, ठीक है। देन दूसरे जो भाषण थे रा, राधा सॉरी डॉक्टर राधा कृष्णन के द्वारा कराए गए थे। और तीसरे जो केंद्र विद्युत केंद्र विद्युत थे इस सभागार के, वो थे प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री हमारे नेहरू जी, ठीक है। तो इन सबसे भाषण कराया गया और भाषण के मैं कुछ शब्द आपके सामने रखता हूं जो कि नेहरू जी के थे और उन्होंने जो दिए थे वो कहा था कि इस रात्रि बेला में जब दुनिया के सभी देश नींद के आगोश में हैं तो हमारा भारतवर्ष आज एक पुराने युग को छोड़कर नए युग में प्रवेश कर रहा है और इस नए युग में आप सभी का स्वागत है। इस तरीके से भाषण का प्रोग्राम चालू किया गया। देन फिर इसके बाद तेरह नेहरू नेहरू जी से अलग तेरह मंत्रियों की एक लिस्ट लाई गई थी जो कि कांग्रेस के उसमें लगभग चार के करीब नेता थे जो नेहरू जी से अलग थे। इसमें गद्दावर नेता सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, इस तरीके से और चार नेता अलग थे। तीन नेता वो भी थे इसमें जो कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है, और एक कनियप्पा शेट्टी करके थे, मुझे थोड़ा नाम में कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है। तीन नेता वो भी थे जो कि कांग्रेस के बिल्कुल कट्टर थे, मतलब कि उनके अपोजिट में थे। जब कांग्रेसी नेता जेल में थे तो इन्होंने, ये वो नेता थे जिन्होंने अंग्रेजों के सहयोग दिया था, ठीक है। मगर इन नेताओं को क्यों इस लिस्ट में शामिल किया गया था, ये दरअसल क्या है, mahatma gandhi द्वारा साफ बताया गया था कि देश और आजादी जो मिल रही है वो देश को मिल रही है, भारत को मिल रही है, कांग्रेस को नहीं मिल रही है। इसलिए यहां पर वो नेता मंत्रिमंडल में लाए जाएंगे जो कि पूरी काबिलियत रखते हैं, ठीक है। ये नहीं होगा कि अपने चुने हुए लोग होंगे, ठीक है। चलिए ये सब ये इस तरीके से वो तेरह लिस्ट लोगों की लिस्ट लाई गई थी, उनका शपथ ग्रहण किया गया था समारोह। और जब नेहरू जी का यहाँ पर जब भाषण चल रहा था तो इसी तरीके से जो वो सभागार था उसके बाहर भी लोग जश्न मना रहे थे सड़कों पर, और इतना ज़्यादा जश्न मना रहे थे। अमेरिकन एक रिपोर्टर ने लिखा है इसके बारे में, ऐसा लग रहा है कि न्यू ईयर का एक, जैसे अमेरिका में न्यू ईयर का प्रोग्राम चलता है ना कि हाँ रात्रि के वक्त सभी लोग सड़क पर आ जाते हैं, कंपनियों के क्षेत्र से इतने सारे लोग बाहर आ चुके थे और हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इसमें सभी जश्न में शामिल थे और इतनी तेजी से इतने नारों के साथ गांधी जी की जय, गा और नेहरू जी की जय, इस तरीके से नारे लग रहे थे। और साथ में इतनी ज़्यादा मतलब कि भीड़ थी कि उन्होंने पुलिस का जो सुरक्षा घेरा था उसे भी तोड़कर अंदर आ गए थे और जो सभागार था उसके मजबूत गेट थे उन्हें भी बंद करना पड़ा, नहीं तो हो सकता है कि वो सभागार में जहां पर ये प्रोग्राम चल रहा था शपथ ग्रहण का, शायद वो पब्लिक वहां भी आ जाती। सभी लोग गांधी जी की सफ़ेद टोपी और धोती और कुर्ते में मौजूद थे। इतना ज़्यादा मतलब कि आलम था, वो वो जो रिपोर्टर था अमेरिका का जो रिपोर्टर था वो ये बता रहा था कि कहीं से भी ऐसे नहीं लग रहा था कि अभी ये देश हिंदू मुस्लिम के दंगों से प्रताड़ित हुआ था। साथ में ऐसा लग रहा था कि जैसे कि कोई बहुत बड़ी दबी हुई जैसे एक खुशी होती है वो निकल कर आ गई थी। और इतनी ज़्यादा, मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ दिल्ली का आलम नहीं था, कलकत्ता का भी यही आलम था। वहाँ पर जो कि उस रात्रि से पहले तक दंगे हो रहे थे, वहाँ पर भी हिंदू मुस्लिम जितने भी लड़के लड़कियाँ थे और जितने भी जगह थी, मतलब कि स्कूल, दीवारें जहाँ और बच्चों के हाथ में, यहाँ तक कि जानवरों पर तिरंगे लगा दिए गए थे। इतने अच्छे तरीके से कलकत्ता में भी वो दौर चल रहा था, ठीक है। साथ में मैं आपको बता दूं, बनारस में ये हुआ था कि बनारस जो हिंदुओं के लिए पवित्र स्थल है, वहां पर भी एक मुस्लिम द्वारा एक बहुत बड़ा झंडा फहराया गया था। उधर जो हमारा मुंबई शहर है जो कि एक महानगर है और औद्योगिक दृष्टि से, तो वहाँ पर ताज होटल में वहाँ के मेयर साहब ने वहाँ पर एक स्थित रात्रि भोजन का आयोजन किया गया था, ठीक है। और शिलांग में जहाँ पर जो कि एक बॉर्डर पे बैठता है भारत के, वहाँ पर भी हिंदू और मुस्लिम के चार जोड़ों द्वारा, मतलब कि लड़क दो नए नवयुवकों द्वारा, जो कि एक हिंदू था एक मुसलमान था, उनके द्वारा देश का झंडा फहराया गया था। मानना यह था कि हमारा देश अब नवयुवकों के द्वारा एक मजबूत तरीके से चलाया जाएगा। इस तरीके से पूरे देश में इतने लाखों लोगों की संख्या में, करोड़ों लोगों की संख्या में जश्न को इतने अच्छे तरीके से मनाया जा रहा था। ऐसा नहीं लग रहा था कहीं से भी कि ये एक पुरानी संस्कृति का एक पारंपरिक तरीके से जैसे चल रहा है वैसा नहीं है। ऐसा लग रहा था कि जिस तरीके से अमेरिका, इंग्लैंड और अंग्रेजी क्षेत्र हैं वहाँ वो सब जश्न में आयोजन करते हैं ना, उस तरीके से, उसी तरीके से जैसे हमारे कल्चर में ये चीज़ थी वो चीज़ खुलकर आ रही थी, ठीक है। हर जगह इतनी ज़्यादा भीड़ थी और इतनी ज़्यादा अच्छे तरीके से दिल्ली में आयोजन हो रहा था, मगर पूरे देश में इस चीज़ का असर हो रहा था और हर जगह देश इस चीज़ को मनाया जा रहा था, ठीक है। मगर एक प्रॉब्लम ये आई थी, जो हमारे लास्ट गवर्नर जनरल थे, उनके निजी सचिव थे, मतलब कि उनका उन वो इस चीज़ से बिल्कुल भी खुश नहीं थे। क्यों? क्योंकि वो कह रहे थे कि कोई भी जो ये जितनी भी पब्लिक थी वहां पर सभी ने धोती कुर्ता और गांधी जी की टोपी पहन रखी थी। ये जो शपथ ग्रहण समारोह था, एक जो आयोजन था इस चीज का, उसकी गरिमा के खिलाफ था। क्यों? क्योंकि वहां पर का, मतलब कोट पैंट और टाई में आना चाहिए था, यहाँ पर कोई भी सब साधारण कपड़ों में थे, ठीक है, मगर ये उनकी सोच थी। और उन और एक स्थिति तो ऐसी भी आ गई थी कि वहां पर जब सभागार में जो जो अनाधिकृत लोग थे, मतलब कि जिनकी जग, जिनकी आने की मनाही थी, वो भी लोग उस सभागार में पहुंच चुके थे। तो वो ये कह रहे थे ये शायद ये वक्त होगा, इस तरीके से अब अंग्रेजों के जाने के बाद इस भारत का ये हाल होगा जहां पर अनाधिकृत लोग भी ऐसी ऐसी मीटिंगों में पहुंचेंगे। तो ये उस उनकी सोच थी निजी सचिव की। हम इसको थोड़ा अपने फेवर में भी मान सकते हैं और शायद ये सच भी था, क्योंकि हमारे देश में आज भी देखा जाए तो करप्शन इतना ज़्यादा फैला हुआ है, वो उतनी तरक्की नहीं हो पाई जितनी होनी चाहिए थी। तो इस तरीके से हमारा देश का जो 15 august 1947 को जो जश्न जो आयोजन किया गया था, शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया था, वो इस तरीके से मनाया गया था, ठीक है। अच्छा, इसमें सबसे ज्यादा जब जब संविधान सभा जब आयोजित करी गई थी तो उसमें सबसे पहले गांधी जी को यहाँ पर सम्मानित तौर पर इस भाषण की हम कह सकते हैं शपथ की, तो उसमें सबसे पहले उन्हें लाया गया था। तो तालियों की गड़गड़ाहट पूरे सभागार में हुई थी और लगभग बहुत देर तक, काफी देर तक वो ताली की गड़गड़ाहट चलती रही। मगर जो जिस व्यक्ति के ऊपर ये बात कही गई थी कि हाँ गांधी जी के बारे में कहा गया था, वो गांधी जी ही नहीं थे उस सभागार में, उस जश्न में शामिल नहीं थे, ठीक है। तो ये क्यों नहीं थे, ठीक है, वो वहां पर मौजूद नहीं थे, वो ना ही दिल्ली में थे, ना ही किसी और देश में किसी और जश्न में शामिल नहीं थे, ठीक है। वो क्यों नहीं थे इसके बारे में मैं बताऊंगा आपको अगली वीडियो में, ठीक है। और वो कहां पर थे, देखिए गांधी जी के पास 14 तारीख को, मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूं, 14 तारीख को बंगाल के जो प्रधानमंत्री बनने जा रहे थे वो गए थे उनके पास और उनसे ये बात पूछी थी कि गांधी जी क्या आप जो हमारा 15 august का अब ये जश्न होगा तो वो किस तरीके से आप मनाएंगे। तो उन्होंने एक बात कही थी, हमारा देश भूख से मर रहा है, हमारे यहाँ देशवासी भूख से मर रहे हैं, दंगों से मर रहे हैं, और ऐसी स्थिति में हम क्या इस जश्न को हमें मनाना चाहिए।
इसलिए वो इस जश्न में शामिल नहीं हुए थे, वो बिल्कुल भी पक्ष में नहीं थे जश्न को मनाने के, ठीक है। तो इस वो कि, क्यों नहीं थे और क्या स्थितियां थी, क्या परिस्थिति थी, वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। ये वीडियो भी काफ़ी लेंथी होगी, हालांकि टॉपिक छोटा था मगर आपको बताना जरूरी था कि किस तरीके से हमारा जश्न मनाया गया था 15 august का। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई है तो शेयर करें, आ, आगे भी बहुत कुछ जानना बाकी है, ठीक है। Point wise point wise point wise आपको समझाऊंगा, क्योंकि अगर मैंने आपको एक साथ समझा दिया तो वो जो बारीकी से ज्ञान आपको मिलना बाकी है वो शायद ना मिल पाए। टेक केयर और बने रहिए और अपना शिक्षा का स्तर बढ़ाते रहिए। टेक केयर, धन्यवाद।